हेलो दोस्तों, आज अगेन हम बात करने वाले हैं एक ऐसे स्टॉक से रिलेटेड जो बसंत माहेश्वरी सर, जो एक एस इन्वेस्टर है, जो एक बड़े इन्वेस्टर है, जिन्होंने एक बेहतरीन और एक बड़ी वेल्थ इन पिछले 20-25 साल के अंदर अंदर अर्न करते हुए नजर आए हैं। ठीक है, तो अच्छे इन्वेस्टर है, तो आप यहाँ पर इन्हें फॉलो भी कर सकते हैं। बाकी हम यहाँ पर बात करें तो आ, कुछ दिन पहले हमने यहाँ पर वीडियो बनाई थी, यहाँ पर बसंत माहेश्वरी सर के पीएमएस का एक SHARE है मास फाइनेंशियल, उसके ऊपर। ठीक है, तो कुछ COMMENT आए थे, कुछ COMMENT अलग तरीके से आए थे कि यहाँ पर आ, ये हो नहीं सकता कि उन्होंने ये वाला SHARE लिया है, पहली बात। कुछ COMMENT ऐसे आए थे कि मैं इन्होंने SHARE लिया है तो मैं यहाँ पर तुरंत जंप कर जाता हूँ, तो मैंने रिप्लाई भी दिया था। आ, पहली बात तो बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, दूसरी बात एडुकेशनल पर्पज से वीडियो थी तो उसके तरीके से देखना है। तीसरी बात, अगर आप आ, को इन्होंने बसंत माहेश्वरी सर ने यहाँ पर SHARE लिया है तो उस बेसिस पे आप भी SHARE ले लो, क्या ऐसा करना चाहिए, या किसी और बड़े इन्वेस्टर ने SHARE लिया है और उस बेसिस पे आप यहाँ पर SHARE लोगे, ऐसा करना चाहिए। आ, उस चीज़ का लिए मैंने जवाब दिया था कि मैं एक अगली वीडियो बनाऊंगा आ, ऐसे ही एक SHARE से रिलेटेड जो बसंत माहेश्वरी सर के पोर्टफोलियो में है, ठीक है, उसके रिलेटेड आप लास्ट तक इस वीडियो में बने रहिएगा तो आपको समझ में आएगा कि क्या यहाँ पर आपको SHARE लेना चाहिए अगर किसी बड़े इन्वेस्टर ने लिया है या नहीं लिया है उसके बेसिस पे या नहीं, तो उसका जवाब मैं आपको दूंगा। तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे और SHARE से रिलेटेड बातें करेंगे। ठीक है, एक SHARE से रिलेटेड मैं बातें करूंगा जो बसंत माहेश्वरी सर ने यहाँ पर लेके रख रखा है। ठीक है, है या नहीं है मुझे नहीं पता अभी, बट मुझे यहाँ पर कुछ डेटा दिखाई दिया है, उसके बेसिस पर मैं बातें कर रहा हूँ। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, I am small cap investor channel को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करें। ठीक है, हम यहाँ पर छोटे छोटे SHARE से रिलेटेड बातें बना बताते रहते हैं। हम आप बताते हैं कि कैसे हमारे SHARE कुछ टाइम में ही पैसे बना के दे देते हैं, ठीक है, क्यों भागते हुए नजर आते हैं, वो सब चीज़ हम यहाँ पर बातें करेंगे। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है आ, कि चैनल को लास्ट तक देखिएगा वीडियो को, और double eight six zero five four zero five zero one eight one six nine two six one zero three seven दोनों नंबरों को सेव करिए। ठीक है, बेसिक्स टू एडवांस कोर्स करना है तो कोर्स कर सकते हैं। ठीक है, जहाँ पर मैं आपको ए टू जी सिखाता हूँ SHARE क्यों भागते हैं, SHARE क्यों गिरते हैं, कैसे आप यहाँ पर एक अच्छी खासी वॉच लिस्ट बना सकते हो on the basis of those stock जो कि यहाँ पर मूव करते हुए नजर आ रहे हैं। ठीक है, जो आपको अच्छे खासे रिटर्न कम टाइम में दे सकते हैं। ठीक है, प्राइस एक्शन क्या होता है वो सब चीज़ मैं आपको बताऊंगा। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग है, strategy stock market, online notes सब कुछ दिया जाता है। एक बार कोर्स किया, एक साल एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा, डिस्क्लेमर है। ठीक है, जैसे मैं आपको बताऊंगा उस तरीके से आपको काम करना होगा। ठीक है, चाहे छोटे से पैसे से करो या पेपर ट्रेडिंग करो, सीखो, उसमें अगर आपने एक साल एक्सपीरियंस ले लिया ना तो आप धीरे धीरे करके आप कहाँ तक पहुंच जाओगे। जैसे SHARE मैं निकाल पाता हूँ वैसे ही आप यहाँ पर निकाल पाओगे। दूसरी बात, किसी को साथ में काम करना है तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करो, साथ में मिलके आप हम काम भी कर सकते हैं। पोर्टफोलियो साइज बड़ा हो तो और अच्छी बात है, आप बात करिए, बात करने का कोई चार्ज नहीं है। आगे बढ़ते हैं।
तो बसंत महेश्वरी सर का कौन सा SHARE है जिससे रिलेटेड बात कर रहे हैं? तो सबसे पहले तो हमने बात करी थी मास फाइनेंशियल की कि इन्होंने SHARE लिया था और कुछ क्वेरी आई थी, तो मैंने उसी चीज़ का जवाब देने के लिए कोशिश कर रहा हूँ कि किसी बड़े इन्वेस्टर ने, बसंत महेश्वरी सर की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, एबीसीडी किसी भी बड़े इन्वेस्टर की बात कर रहा हूँ कि अगर उनके पोर्टफोलियो में कोई SHARE है, ठीक है, आपने देखा तो क्या आपको जंप कर लेना है, क्या आपको खरीद लेना है, उस चीज़ का जवाब आपको इस पर्टिकुलर वीडियो में मिलेगा। तो हम क्या बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं एक और SHARE की। देखिए यहाँ पर देखिए Basant Maheshwari wealth adviser LLP, तो यहाँ पर आप देखेंगे तो ये क्या है, बसंत महेश्वरी सर का यहाँ पर पीएमएस है, ठीक है, उसके उसके दो स्टॉक है। यहाँ पर देखिए 9 अगस्त 2023 को इसमें यहाँ पर इन्होंने एंट्री करी है, ठीक है। एक SHARE है रेस्टोरेंट ब्रांड 14 दिसंबर 2020 में, ठीक है, एक सौ तेरह रुपए के प्राइस के आसपास, 113 तो नहीं होगा फिर भी देख लेंगे अभी हम, चौबीस हजार चौबीस लाख इकतीस हजार नौ सौ उनसठ, ठीक है, twenty four lakh thirty one thousand nine fifty nine share, fourteen of December date याद रखना, तब यहाँ पर इन्होंने SHARE खरीदा है, ठीक है। तो बात करते हैं एक एक करके, ठीक है, और लास्ट तक वीडियो में देखेगा ताकि मैं आपको समझा सकूं कि मैं एग्जैक्टली बातें क्या कर रहा हूँ, ठीक है। तो रेस्टोरेंट ब्रांड सबसे पहले हम यहाँ पर खोल लेते हैं, Restaurant Brands Asia, ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं SHARE का नाम क्या है, रेस्टोरेंट ब्रांड, ठीक है, restaurant brand Asia, restaurant brand Asia. तो यहाँ पर देखिए ये जो आपको दिखाई दे रहा है ये कब की डेट दिखाई दे रही है, फोर्टीन ऑफ दिसंबर 2020, ठीक है। फोर्टीन ऑफ दिसंबर 2020 मीन्स क्या है कि जिस दिन ये आईपीओ, ठीक है ना, आया था, ठीक है, उसी दिन की यहाँ पर बातें हो रही हैं, ठीक है। इन्होंने लगभग इस प्राइस के आसपास इन्होंने ये बाई किया है, ठीक है, कोई भी प्राइस हो सकता है, एक सौ वन फोर्टीन एवरेज प्राइस दिखा रहा है, बट स्टिल हम लेके चलते हैं इस प्राइस के अंदर अंदर इन्होंने बाई किया है, ठीक है। और अभी क्या प्राइस चल रहा है वो भी हम देख लेते हैं। तो अभी प्राइस चल रहा है एक सौ सोलह रुपये, ठीक है। तो मैं आपको बताने की कोशिश क्या कर रहा हूँ, मैं आपको बताने, अगर देखिए उन्होंने यहाँ पर बेच दिया होगा, प्रॉफिट कमा लिया होगा, वो एक अलग मैटर है, ठीक है। ऐसा डेटा मुझे यहाँ पर दिखाई नहीं दिया है, थोड़ा थोड़ा करके शायद उन्होंने बेच दिया हो, क्योंकि जिस तरीके के वो इन्वेस्टर है, जिस तरीके की आ, उनकी साइकोलॉजी है, उस हिसाब से मुझे लगता है कि उन्होंने यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर लिया होगा, एक अच्छी बात है, वो कर लिया होगा। तो अगर नहीं किया होगा और उन्होंने इन्वेस्टमेंट के पर्पज से देखा होगा कि हाँ चलो ये SHARE मैं पाँच साल दस साल के लिए रख रहा हूँ, ठीक है, ये SHARE मुझे बना सकता है पैसे, तो याद रखिएगा कि तीन साल हो गए हैं, तो तीन साल के अंदर अंदर, ठीक है ना, अभी भी ये इसी प्राइस के आसपास घूम रहा है, नो लॉस नो प्रॉफिट पे आया है। तो इस चीज़ को भी आपको यहाँ पर देखना होगा, ठीक है। यहाँ पर शायद बुक कर लिया होगा तो अच्छी बात है, मैं अगेन कह रहा हूँ, बट अभी ऐसा कोई डेटा मुझे यहाँ पर रेस्टोरेंट ब्रांड में मेरे को मिला नहीं है। जैसे कि मैं अगर बात करूँ तो मैंने यहाँ पर देखने की कोशिश भी करी, ठीक है, 2020 का यहाँ पर डेटा मैंने निकालने की कोशिश करी तो यहाँ पर ऐसा कोई नाम मुझे यहाँ पर दिखाई नहीं दिया। उसके बाद भी मुझे यहाँ पर कोई नाम यहाँ पर ऐसा दिखाई नहीं दिया कि वो शेयर यहाँ पर इन्होंने बेचे हो, ठीक है। यहाँ पर आप देखेंगे 14 दिसंबर 2020 को यहाँ पर बाई किए गए हैं 24 लाख शेयर एक सौ तेरह रुपए के प्राइस के आसपास, ठीक है। तो बाइंग का डेटा है, बस सेलिंग का डेटा नहीं है, इस चीज को यहाँ पर ध्यान रखिएगा। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब है कि मोस्टली उनके पोर्टफोलियो में ये स्टॉक्स अभी भी यहाँ पर बरकरार है, ठीक है। तो यहाँ पर इसे छोड़ देते हैं। तो बताने की कोशिश क्या कर रहा हूँ कि किसी बड़े इन्वेस्टर ने एंट्री कर ली है तो उस बेसिस पे आपको एंट्री करनी है, ऐसा बिल्कुल मत करिएगा। तो क्या शेयर बेकार है, अब इस शेयर से रिलेटेड हम एनालिसिस कर लेते हैं। तो रेस्टोरेंट ब्रांड की अगर हम बात करें तो BURGERKING, आपने बर्गर खाए होंगे, ठीक है, मैकडोनल्ड्स का यहाँ पर ये कॉम्पिटिटर है और काफ़ी अच्छे बर्गर भी आते हैं, जाके आप ट्राई भी कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आप देखिए BURGERKING का यहाँ पर पूरे का पूरा फ्रेंचाइजी मॉडल है इंडिया में। यहाँ पर international Q S R chain in India, ठीक है, और इंडिया का जो यहाँ पर पार्ट है वो इनके पास है। लगभग 260 यहाँ पर रेस्टोरेंट है, एक बार पढ़ लीजिएगा आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ पर अब बर्गर ब्रांड के नाम से आपको चीज़ें क्लिक हो गई होगी, समझ में आ गई होगी। बाकी कितने ब्रांड है, कितने यहाँ पर ये अपने रेस्टोरेंट ओपन कर रहे हैं, कितने यहाँ पर ये सब चीज़ है, कितनी यहाँ पर इनकी चेन है, वो सब चीज़ आप एक बार देखिएगा इनकी वेबसाइट पे, आपको समझ में आ जाएगा। अदरवाइज वीडियो बड़ी हो जाएगी। मार्केट कैप की बात करें, स्मॉल कैप शेयर है, हम भी आप देखिए स्मॉल कैप से शेयर से रिलेटेड ही हम यहाँ पर बातें करते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो 149 का पी दिखाई दे रहा है इंडस्ट्री का, बट इसका पी हम निकालेंगे तो आपको पता चल जाएगी, फॉर्मूले के थ्रू निकल जाएगा। बुक वैल्यू की बात करें तो 14 की बुक वैल्यू है, है ना। डेट की बात करें एक सौ तिरसठ परसेंट का डेट है, ठीक है। सबसे पहली बात नेगेटिव पॉइंट ये हो गई। दूसरी बात चार्ट पे जाते हैं, चार्ट आपको दिखाई दे रहा होगा एकदम फ्लैट है, बल्कि गिरता ही हुआ है। कंपनी के सेल्स की बात करें तो यहाँ पर देखिए एक कंपनी यहाँ पर काम करती हुई नजर आ रही है। सेल्स की बात करें, सेल्स बढ़ती हुई नजर आ रही है। इस क्वार्टर की थोड़ी क्वार्टरली बेस पे कम है, बट ईयरली बेस पे ठीक ठाक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन की बात करें 11% के मार्जिन आया है, ईयरली क्वार्टरली दोनों बेसिस पे अच्छा नजर आता है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट यहाँ पर कंपनी का क्या है, जस्ट because मैंने आपको बताया था कि कंपनी के ऊपर बहुत बड़ा डेट है, 1.63% मतलब एक सौ तिरसठ परसेंट का डेट है, ठीक है। लगभग लगभग यहाँ देखिए इनके पास रिजर्व 240 करोड़ के है, इक्विटी इतनी है, उसके बेसिस पे आप देखेंगे डेट तो डेट बहुत ज़्यादा और लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। जब डेट किसी पे बढ़ता है ना तो याद रखिए शेयर का चलना मुश्किल हो जाता है। क्यों? क्योंकि कंपनी प्रॉफिटेबल ही नहीं आ पाती और जब तक कंपनी अच्छी परफॉर्मेंस नहीं करेगी तो यहाँ पर आप दाव किस पे लगाओगे, तो क्या आप गधे पे दाव लगाओगे या घोड़े पे दाव लगाओगे? तो कोशिश आपकी हमेशा रहनी चाहिए कि आप घोड़ों पे दाव लगाओ, ठीक है। यहाँ पर हम बात करें प्रमोटर्स की होल्डिंग, प्रमोटर्स की होल्डिंग 15% है, लगातार गिरती हुई नजर आई है, ठीक है। एफ I की बात करें, एफ I के पास लगातार यहाँ पर बड़ी है, ठीक है, बट स्टिल इस क्वार्टर में उन्होंने भी बेच दिया, उन्होंने भी समझ में आ गया, ठीक है, अब कुछ नहीं होना इस शेयर का। डी I की बात करें, डी I ने लगातार यहाँ पर खरीदारी करी है, ठीक है, तो कोई ना कोई खरीद रहा है, इस चीज को भी हमेशा ध्यान में रखना है। पब्लिक के पास शेयर होल्डिंग बढ़ी है, जो कि नेगेटिव संकेत मैं हमेशा बताता हूँ, पब्लिक के पास शेयर का बढ़ना, ठीक है, कहीं ना कहीं नेगेटिविटी की ही बात होती है, बट अभी थोड़ा सा एरा चेंज हुआ है रिटेल इन्वेस्टर का, तो उस बेसिस पे हो सकता है कि पॉजिटिव हो। पर 34% की हम बात करें, उसमें से भी कुछ बड़े लोगों ने यहाँ पर हिस्सेदारी, कुछ एच एन आईज और कुछ एफ आईज ने यहाँ पर हिस्सेदारी लेके रख रखी है। बाकी हम डेटा यहाँ पर देख चुके हैं। कंपनी की बात करें, नंबर सही आ रहे हैं, ठीक है, but just because of company interest ज़्यादा पे कर रही है, ठीक है, इंटरेस्ट ज़्यादा पे कर रही है, तो आप यहाँ पर देखिए कंपनी आप तक तो प्रॉफिट है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट ये सब चीज़ यहाँ पर ठीक दिखाई देती है, ठीक है, बट जस्ट बिकॉज ऑफ यहाँ पर इंटरेस्ट, ठीक है, कंपनी को ज़्यादा देना पड़ता है, ठीक है, डेप्रिसिएशन कुछ ऐसी वैल्यूज होती है जो कंपनी के पास ही पैसा रहता है, तो वहाँ पर सब चीज़ देखते हैं तो नेट प्रॉफिट लगातार यहाँ पर घाटे में आता हुआ दिखाई दे रहा है, जो कि अच्छी बात नहीं है, ठीक है। और जब यहाँ पर अच्छी बात नहीं होती, यहाँ पर नेट प्रॉफिट नेगेटिव में ही दिखाई दे रहा है, तो कहीं ना कहीं सेटबैक आपको दिखाई दे रहा है, बट यहाँ तक कंपनी के नंबर अच्छे हैं, इस चीज़ को भी थोड़ा सा ध्यान में देना है। अब बात करते हैं रेस्टोरेंट ब्रांड के शेयर चार्ट से रिलेटेड, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कुछ चीज़ें आपको दिखाना चाहता हूँ और मैं अपनी एक्सपर्टीज से रिलेटेड यहाँ पर बातें करना चाहता हूँ, ठीक है। तो देखिए काफ़ी टाइम हो गया, इसे तीन साल हो गए इस शेयर को, ठीक है, एक गिरते और कंसोलिडेशन होते हुए स्टेज फोर थी और स्टेज वन चलती हुई नजर आ रही है, ठीक है। ये शेयर जिस दिन, ठीक है, याद रखिए मेरी मेरे वर्ड्स को पे ध्यान दीजिएगा, जिस दिन ये शेयर यहाँ पर एक सौ सैंतीस, एक सौ अड़तीस रुपए के ऊपर टिक गया, ठीक है, इस लाइन के ऊपर ये शेयर यहाँ पर टिक गया, एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाना और इस शेयर में एंट्री करना और कुछ टाइम देना, छह महीने से एक साल, ठीक है। इस शेयर में एक ऐसी तेजी आती हुई दिखाई देगी कि जो तीन साल का कंसोलिडेशन है ना वो पूरा होता हुआ दिखाई देगा। और टारगेट की बात करूं तो ये शेयर फिर सबसे पहले 200 और 200 के बाद 400 रुपए तक ये शेयर जाता हुआ नजर आ सकता है। तो इस शेयर को अपने ध्यान में रखना है, ठीक है, अपनी नजरों में रखना है। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, अपने लेवल्स दिखा रहा हूँ, ठीक है, कि कैसे आप मैंने मेरे कहने पर ये शेयर आ, मेरे कहने पर नहीं, मेरी एनालिसिस के बेसिस पे ये शेयर इस तरीके से जाना चाहिए, बट स्टिल बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन नहीं है, मैं अपने लेवल्स आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर मैं अगेन बता रहा हूँ कि जिस दिन ये शेयर यहाँ पर टिक गया, ठीक है, और टिकने के बाद ये शेयर ने ऊपर जाना शुरू किया तो याद रखिएगा 200 और 200 के बाद ये शेयर 400 की तरफ यहाँ पर भागता हुआ नजर आएगा, ठीक है। तो शेयर को सही टाइम पे पकड़ना एक अच्छी बात होती है, ना कि उस शेयर को लेके, ठीक है, सालों तक वेट करना, ठीक है, वो एक अच्छी कला हो सकती है। लॉन्ग टर्म में तो बेनिफिट मिलेगा ही मिलेगा, अगर जिसने यहाँ पर भी खरीदा है और अगर 400 भी पहुंच गया तो आपके पैसे बने गए एक तरीके से, बट स्टिल कौन फायदे में रहा, ये फायदे में रहेगा जो यहाँ पर खरीद के अच्छा खासा टाइम पे बेच के निकल जाएगा। तो सही टाइम पे एंट्री, सही टाइम पे एग्जिट, ये बहुत जरूरी है और ये चीज़ मैं अपने कोर्स में सिखाता हूँ, तो आप यहाँ पर कांटेक्ट कर सकते हो, साथ में काम करना है साथ में काम कर सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो का मकसद क्या था, इस वीडियो का मकसद केवल ये था कि किसी बड़े इन्वेस्टर ने यहाँ पर एंट्री ले ली तो इसका मतलब ये नहीं कि आप भी उस पर्टिकुलर शेयर में कूद जाओ, है ना। तो वो कब निकल जाएंगे आपको पता नहीं चलेगा और आप फिर उसमें हाथ मलते हुए रह जाएंगे। तो अपनी स्टडी के बेसिस पे, अपने ज्ञान के बेसिस पे आगे बढ़ोगे ना तो माँ सरस्वती की कृपा से फिर माँ लक्ष्मी भी साथ में आएगी, रेस्पेक्ट भी मिलेगी और हमेशा आप आगे बढ़ते हुए नजर आओगे। सो वीडियो अच्छी लगे लाइक कमेंट शेयर, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट करिएगा, इन नंबरों को नोट करिएगा। So thank you so much, God bless, thank you.